Hello welcome back, मैं vineet Kumar आपका फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल vineet vlogs में। ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो लोग अपना job किसी ब्रांडेड एम एन सी कंपनी में सर्च कर रहे हैं। ये वीडियो आपको लाया है, आपके लिए लाया है एक अच्छी कंपनी का requirement, और वीडियो को पूरा देखते रहे। चलिए शुरू करते हैं। बात pune की करता हूँ। pune में एक बहुत ही अच्छी कंपनी है वॉक्सवैगन, उसमें एक requirement आई है diploma I T I candidates के लिए। अभी तक आपको ये वीडियो पसंद आता है, जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं सबसे पहले सब्सक्राइब करें यदि आपको वीडियो पसंद आता है, और इस टाइप के वीडियो देखने के लिए हमें ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो वॉक्सवैगन में एक अच्छी requirement आई है diploma और I T I candidates के लिए। जो लोग अच्छी कंपनी, बहुत सारे लोग कहते हैं अच्छी कंपनियों के लिए requirement, तो ये बहुत ही अच्छी कंपनी है। और ये pune में करीब पाँच सौ एकड़ में कंपनी फैली हुई है, काफ़ी विशाल कंपनी है। और ये एक कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। और ये जो job है लाइन असेंबली, कार असेंबली का job है। लाइन पे आपको कार की असेंबली करनी है। इसमें लड़कों लड़कियों के लिए भी requirement है। और बता दूं प्रोडक्शन के लिए पच्चीस सीट और क्वालिटी के लिए बीस सीट के लिए requirement है। लड़कियों के लिए भी है और लड़कों के लिए भी है। इसमें I T I के लिए भी requirement है और diploma मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल कैंडिडेट्स के लिए भी requirement है। तीन महीने आपको कॉन्ट्रैक्ट में job करना पड़ेगा, उसके बाद आपको कंपनी रोल पे लिया जाएगा, ठीक है ना। तो आपको ज्वाइन कैसे करना है ये वीडियो के लास्ट में बताऊंगा क्या प्रोसेस है। तो सबसे पहले वॉक्सवैगन की ये वीडियो देखिए।
Volkswagen.
आपने वीडियो देखा, काफ़ी अच्छी कंपनी है और काफ़ी अच्छी फैसिलिटी मिलने वाली है आपको यहाँ पे। और जो भी फैसिलिटी अदर कंपनियों में मिलती है उससे बेहतर ही मिलेगी। यहाँ पे कैंटीन, बस फैसिलिटी, ये सब सब आपको प्रोवाइड होगी। और बात रही पेमेंट की, तो जो लोग diploma कैंडिडेट्स है उनकी सी टी सी सैलरी जो होगी C T C twenty one thousand की होगी।
अंडर मतलब कॉन्ट्रैक्ट में तीन महीने के बाद एक्सटेंड की जाएगी। और जो लोग I T I के लिए है, I T I वालों के लिए सैलरी एटीन थाउजेंड तक रखी गई है। जो लोग इस job के लिए इंटरेस्टेड है, आपको क्या करना है, आपको मेरा इस ईमेल आईडी पे यहाँ पे शो कर रहे, इस पे आपको अपना रिज्यूम, अपडेट रिज्यूम जो है और भेजना है। बता दूं, सिर्फ फ्रेशर कैंडिडेट्स के लिए requirement है। जो लोग diploma दो हज़ार सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, अभी बीस का diploma कैंडिडेट अभी नहीं आए क्योंकि अभी तक एग्जाम बहुत जगह पे नहीं हुई है। तो फ्रेशर कैंडिडेट्स के लिए requirement से आपको मिनिमम एक साल तक का एक्सपीरियंस दिखाना है, कम से कम, इससे ज़्यादा नहीं दिखाना क्योंकि यहाँ पे फ्रेशर कैंडिडेट के लिए requirement है। और आपको अपना सीवी मेरे ईमेल आईडी पे सेंड करना है। गाइस, यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो शेयर करें, लाइक करें और यदि आपको हमारे साथ जुड़ना है तो सब्सक्राइब जरूर करें।